राजस्थान में मुख्यमंत्री चयन के बाद अब मंत्रिमंडल विस्तार का इंतजार है। माना जा रहा है कि भाजपा का केंद्रीय संगठन राजस्थान के मामले में कुछ ज्यादा ही सावधानियां रख रहा है। यहां के लिए हर कदम, हर एक कदम को फूंक-फूंक कर रखा जा रहा है। भजनलाल सरकार की मंत्रिमंडल विस्तार के काउंटडाउन और सस्पेंस के बीच अब नई अपडेट ये आई है कि यहां मंत्रियों का शपथ ग्रहण 27 दिसंबर को हो सकता है। बताया जा रहा है कि इस दिन को ध्यान में रखते हुए राजभवन ने भी शपथ ग्रहण समारोह की तैयारियां शुरू कर दी हैं। सूत्रों की माने तो भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार के पहले फेज में करीब एक दर्जन मंत्री बनाए जा सकते हैं। हालांकि असल तस्वीर मंत्रियों के नामों की आधिकारिक घोषणा होने के बाद ही साफ हो पाएगी। वहीं भजनलाल सरकार का मंत्रिमंडल कैसा होगा, इसे लेकर फिलहाल कयास और चर्चाओं का बाजार गर्म है। दरअसल इस विधानसभा चुनाव में जीतकर विधायक बने भाजपा नेताओं में अच्छा खासा अनुभव रखने वालों के साथ ही नए चेहरों की भी संख्या काफी है। ऐसे में मंत्रिमंडल में किसे ज्यादा तवज्जो मिलेगी, ये देखना दिलचस्प रहेगा। मुख्यमंत्री और दो उप मुख्यमंत्रियों के चयन में नए और युवा चेहरों को मौका मिलने के बाद अब उन्हीं की उम्र के समकक्ष नेताओं की मंत्री बनने को लेकर उम्मीदें परवान पर हैं। बड़ी जिम्मेदारी का मौका आखिर किस किस को मिल पाता है, इसे लेकर भी सस्पेंस मंत्रिमंडल ऐलान के साथ खत्म हो जाएगा। इधर भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल का जितना बेसब्री से इंतजार हो रहा है, उतना ही ज्यादा इंतजार पूर्व सीएम वसुंधरा राजे की आगामी भूमिका को लेकर भी हो रहा है। भजनलाल सरकार में राजे की भूमिका आखिर क्या रहेगी, क्या उन्हें मंत्री पद दिया जाएगा और मंत्री पद दिया भी गया तो कौन सा महकमा उन्हें दिया जाएगा और मंत्री बनाया भी गया तो पहली बार के विधायक से मुख्यमंत्री बने भजनलाल अपने से सुपर सीनियर वसुंधरा राजे को भविष्य में आखिर किस तरह से निर्देशित करेंगे, इस तरह के तमाम सवाल राजनीति में दिलचस्पी रखने वाले लोगों में उमड़ रहे हैं। जानकारी सामने ये भी आई है कि मंत्रिमंडल के लिए चयनित हो रहे मंत्रियों के नामों पर अंतिम मोहर भाजपा के शीर्ष नेतृत्व से ही लग रही है। बताया जा रहा है कि मंत्रिमंडल विस्तार की इस कवायद में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से लेकर प्रधानमंत्री narendra modi तक की महत्वपूर्ण भूमिका रही है।